जय हिंद मेरे प्यारों बच्चे हूँ मैं प्रविन कुमार जह आपको केरे निशन इंस्टिटूट के चैनल पे स्वागत करता हूँ बच्चे जैसे कि आज कल मैं सौट्रिक्स की वीडियो ला रहा हूँ और आप लोग की खोब सपोर्ट मिल रहे हैं इसके लिए तहे जिल से धन्यवाद बच्चे आपको साइध याद होगा आपने वीडियो देखा होगा कि मैं एक टू बाइटू ओडर के स्क्वाइग मैट्रिक्स का मैट्रिक्स एक्वेशन यानि की करेक्ट्रेस्टिक एक्वेशन आपको निकालना सिखाया था विदेन 30 सेकेंड चीक है ना उसी तरह से मैं आज आप लोगो को कि 3x3 ओडर के मैट्रिक्स एक्वेशन या करेक्ट्रेस्टिक एक्वेशन कम से कम यानि सकेंड के अंदर कैसे निकालेंगे यह आज मैं इस वीडियो में सिखाने वाला तो आप लोग पूरे लास तक बने रहना और यह बहुती प्यारा सा बहुती अच्छा सा कॉंसेप्ट है जो जरूर सीखना और इसको मैं सौर्ट्रिक के मार्जम से आपको बताऊंगा कि सेकेंड यानि कि 30 सेकेंड के अंदर आप कैसे कोई भी 3x3 ओडर के मैट्रिक्स का मै कर लिजिएगा और जो अपने आपके दोस्त हो मित्र हो उनको जरूर सेर कीजिएगा क्योंकि यह इंफ्रोमेटिब वीडियो है और उसको कुछ हैल्प मिल जाएगा ठीक है बटा चलिए तो यहां पर आप यह कॉंसेप्ट को सीखें यह सौर्ट्रिक को सीखें इसमें क्या है कि एक आपको मैट्रिक्स इक्वेशन बनानी है जो 3 by 3 order का मैट्रिक्स के लिए होगा ठीक है बटा यह जो है और rarely आपको कुछेंज में पूछे गा और अगर पूछेगा भी तो वह एक special matrix को देके पूछेगा अगर special matrix कौन-कौन सा होता है तो जैसे कि आपको diagonal matrix हो गया ये एक special matrix है, scalar matrix हो गया, ये एक special matrix है, identity matrix हो गया, ये एक special matrix है, ठीक है, तो इन सभी matrix को देखे, आप से पूझेगा, कि उसकी matrix equation लिखिएगा, ठीक है बटा, अच्छा, ये सब special matrix है, जोड़ नहीं है कि ये sortrix, के बल उसी type के matrix में लगेगा, ये sortrix, general कोई भी matrix में लगेगा, ठीक है बटा, अब ये sortrix है क्या, ध्यान से दिखना, आपको ऐसे एक matrix दिया रहेगा, जो 3 by 3 order की matrix होगा, ठीक है न, जैसे कि, आपको कोई भी matrix इस तरह से देगा, 3 by 3 order में, जैसे 300, 123, 111, जो 3 by 3 order में, लेकिन ध्यान रहे, ये इसके limitation है, कि ये cable और cable, 3 by 3 order में ही काम करेगा, तो other order के जो matrix है, उसमें ये नहीं लगाऊगे, और क्या लगाना, 2 by 2 order का, तो मैं पहले से बता रखा हूँ, और ये क्याविटा 3 by 3 order का है, ठीक है, तो देखिए, इस तरह के अगर कुछ matrix दिया रहेगा, और उसका matrix equation या characteristic equation आप से पूछे, तो इसका sort tricks क्या होता है, इसको मैं reveal करने जा रहा हूँ आप लोग के साथ, तो अच्छी तरह से सीखिएगा, चलिए, अब देखो इसकी sort tricks हमें लिखना कैसे है, तो आपको एक third order का, यानि की cubic equation का एक structure लिख लेना है सबसे पहले, ठीक है ना, तो cubic equation किसका लिखेंगे बिटा, एका, तो start करेंगे एके power 3 से, फिर आएगा बिटा, एका square, फिर आएगा बिटा, ए, फिर यहाँ पे last में determinant of A लिख देते हैं, और इसको equals to क्या रखेंगे, जीरो, ठीक है, अब द्यान से देखना, बिटा, एका cube जो है, उसकी coefficient हमेशा के लिए one रहता है, इस चीज़ को आप लोग माइन में रख लेना, A square की coefficient में लंडा लगा देते हैं, और A की coefficient में बिटा, अब लोग को पता होगा, ठीक है, तो यह एक cubic order, यानि एक क्या होगया बिटा, cubic equation का एके structure है, ठीक है, अच्छा, इसमें अब क्या हैगा, साइन आएगा, प्लस माइनस, तो इसके लिए भी याद रखना, यह alternate चलता है, positive, negative, positive, negative, इस तरह से, तो पहला वाला positive, अगला वाला क्या हो जाएगा, negative, फिर positive, फिर negative, लोग, यह बन के तयार होगया, आपके इस A का, matrix equation, जो इस A को hold करे, यानि A इसका क्या है बिटा, root हो, ठीक है ना, चलिए, अब बात आता है, यह lambda क्या है, और यह mu क्या है, और यह determinant of A, तो आपको पता ही है, तो lambda क्या होता है, यह कुछ और नहीं है बिटा, वो trace of matrix A को ही, हम लोग क्या बोलते हैं, lambda, और trace of matrix, कैसे निकलता है, आप लोग को पता होगा, क्या है बिटा, sum of, sum of diagonal, diagonal elements, यानि diagonal elements का, जो sum कर देते हैं, वो matrix का trace value होता है, और यहां के उसको हमने, lambda से represent किया है, अच्छा, अब बात आता है, यह mu क्या है, तो और अच्छी तरह से, इस चीज़ पर ध्यान दीजी, mu का मतलब है, sum of, sum of minor, sum of minor, of main diagonal, main diagonal elements, elements, ठीक है ना, बहुत ही important, यानि कि main diagonal element, इसको बोला जाता है, बटा, 3, 2, 1, इसके जो minors होंगे, उसके minors का, जो total होगा, यानि sum होगा, वो mu के जगा पर आ जाएगा, और इस symbol से, आप पहले से, आपको वाकिव होंगे, इसको हम लोग determinant of A, बोलते हैं, इन टीनों की value, आपको निकालना है, और इस टीनों की value, इस equation में डाल देना है, यह आपका matrix equation, यानि, तो लगाना बटा मज़ेदा, यह short trip, ठीक है ना, आपको यह 3 निकाल के, इसमें put कर देना है, equation तयार, characteristic equation तयार, जो की, इस A को इसमें, क्या करेगा, यह hold करेगा, और अगर आप इसको verify करना चाहते हो, तो A की जो value है, वो इसमें रख के देखना, यह 0 के उरावर आएगा, clear है, तो यह क्या था, short trip 3 by 3 order के matrix का, matrix equation कैसे निकालते हैं, इलिए रहे बिटा, और अगर फटा-फट एक example की बात करें, तो देखेगा, इसमें एक example मैं आपको सुमझाता हूँ, और आप कैसे, इसको application में लाओगे, तो मैंने क्या गोला, कि यह rarely होता है, और यह दे भी देगा, तो एक special matrix के साथ देता है, जेनरली, तो एक matrix हम लोग ले लेते हैं, जो की diagonal matrix है, यानि कि एक diagonal matrix को, ऐसे लिखा जाता है विटा, कि 3 by 3 order की diagonal matrix, यानि कि आपके diagonal element, के अलाबा सारा element, इसमें क्या होता है विटा, 0 होता है, तो यह matrix हमारा क्या है, diagonal matrix, अब इसकी क्या निकालना है, इसका निकालना है matrix equation, तो matrix equation का सौर्ट्रिक अभी मैंने बताया, कैसे लिखना है, aq minus lambda a square, plus mu a minus determinant of a into i equals to 0, ठीक है न, आप ध्यान से देखना, यहाँ पे lambda की क्या घल्यों होगी, तो lambda काफी असान होता है, the main diagonal elements का sum lambda होता है, यानि कि 1 plus 2 plus 3 कर देंगे, तो यह 6 आगिया lambda की value, ठीक है न, अब आता है बटा mu, तो mu मैंने क्या बोला, कि इसके main diagonal elements के minor का sum, तो ध्यान से देखना, यह इसमें हम minor भी बहुत आसानी से निकाल सकते हैं, अब सबसे पहले हम 1 का minor निकालेंगे, तो 1 को छोड़ दो, बादमा की diagonal में क्या बचा, 2, 3, इसको कर दो multiply, तो 2 into 3 कितना हो जाएगा विटा, 6 plus, उसी तरह से, अब मैं 2 का minor निकाल रहा हूँ, तो 2 का minor कैसे आएगा, अब 2 को ढटलो, बादमा की जो बचा diagonal में, 1 and 3 इसका product, यादि कि 1 into 3 कितना आजाएगा 3, अब मैं 3 का minor निकालूँगा, तो 3 को ड़क लीजिए, अब क्या बचना है बचा, diagonal में, 1 and 2, तो इसका product कितना हो जाएगा 2, और इसको solve कर लेंगे, तो इसका answer हो गया बचा कितना 11, ठीक है, अब उसी तरह से, इसकी determinant value निकालते हैं, तो determinant of diagonal matrix क्या होता है, product of elements of main diagonal, तो इसके main diagonal के elements का जो product आएगा, वह ही इसका determinant आजाएगा, यानि 1 into 2 into 3 करेंगे, तो यह कितने की equal आगया 6, अब इन 3 की value को रख दीजिए, तो हमारा short trick से matrix equation क्या बन गया, इसका a cube minus lambda की value 6 है, तो 6 a square plus mu की value 11 है, तो 11 a minus determinant of a 6 आगया, तो 6 i equals to 0, और कर दीजिए एक बार like, ठीक है बिटा, तो इस तरह के videos को आपको अगर चाहिए, तो हमेशा इस channel के साथ बने रहना, सब्सक्राइब जरूर कर लेना, और विटा अच्छा लगा हो, तो like जरूर करियागा, और जो आपके जो love ones हैं, जैसे कोई मित्र हो, उनको यह जरूर share कीजिएगा, ताकि उसको कुछ लाप यानिकी फाइदा हो जाए, ठीक है, तो आज के लिए तना ही, मैं प्रभीन कुमार जा, आपको आज के लिए तना ही, जाहिए.